अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं भिंडी की सब्ज़ी। उसके लिए हमने भिंडियों को काट के रख लिया है और ऑयल लेंगे हम एज़ रिक्वायर्ड। टमाटर लिए हैं यहाँ पे मैंने, प्याज है मेरे पास दो मीडियम साइज़ के जिनको मैंने बारीक काट लिया है और मेरे पास यहाँ पे साबुत मिर्चें हैं और मैंने टमाटर जो है यहाँ पे मोटा और लंबाई में काटा है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एक बर्तन लेंगे और बर्तन जो है वो हम उसमें ऑयल डालेंगे वन फोर थ्री कप उसमें ऑयल जाएगा और आंच हमारी जो है वो लो पे है। ऑयल हमारा अच्छे से हम गर्म कर लेंगे और ये हमारा फ़र्स्ट स्टेप है। तो फ़र्स्ट स्टेप में हम सबसे पहले अपनी जो भिंडी है उसको हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये भिंडियाँ जा रही हैं इसके अंदर और अब हम इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करेंगे हम ऑलमोस्ट फाइव टू सेवन मिनट्स लगेंगे मैक्सिमम और अच्छे से ये फ्राई हो चुकी हैं यहाँ पे। तो इसका वॉल्यूम बिल्कुल हाफ़ हो गया है तो ये फ्राई हो चुकी हैं, डन हो गई हैं। अब हम इसको बर्तन से जो है अपने निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने बर्तन से भिंडियों को निकाल लिया है। अब बर्तन वापस चूल्हे पे रखेंगे और हम इसमें ऑयल डालेंगे। ऑलमोस्ट हम वन टू कप ऑयल डालेंगे इसमें, वन फोर टू कप। और इसमें थोड़ा सा मैं साबुत गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, ऑलमोस्ट वन टीस्पून के करीब। और इसको हल्का सा हम गरम कर लेंगे ऑयल के साथ। अब हम इसमें अपने कटे हुए प्याज जो है वो ऐड कर देंगे। तो सारे प्याज इसमें ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे ये प्याज इसमें ऐड हो चुके हैं। तो अब हम चम्मच ले लेंगे अपना और उसकी हेल्प से जो है ना इसको अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई इतना करना है कि इसका भी वॉल्यूम जो है ना वो हाफ़ हो जाए और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए हमारे प्याज। वहाँ तक हमने उस स्टेज तक हमने इसको फ्राई करना है। ऑलमोस्ट इसके लिए भी हमें फाइव टू सेवन मिनट्स ही रिक्वायर्ड है। उसके अंदर ये ऑलमोस्ट फ्राई हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। तो वॉल्यूम भी इनका कम हो गया है और बिल्कुल फ्राई हो गए हैं। इस स्टेज में हम जो है इसमें अपने कटे हुए जो टमाटर हैं वो ऐड कर देंगे। तो ये हमारे टमाटर जो हमने काट के रखे हुए थे इसमें ऐड हो गए। अब इसको अच्छी तरह से हम टमाटर के साथ भी अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। और टमाटरों को भी हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाते और प्याज के साथ बिल्कुल मिल नहीं जाते। उस स्टेज तक हम इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। और टमाटरों का जो छिलका है वो अलहदा हो जाना चाहिए और गूदा अलहदा हो जाना चाहिए। तो उस स्टेज तक हम इसको फ्राई करेंगे। ऑलमोस्ट फाइव मिनट लगेंगे इसको फ्राई करने में।
तो चम्मच चलाते रहेंगे ताकि हमारा जो आ, हमारा मटेरियल है वो नीचे ना लगे और जले नहीं और आँच जो है वो बिल्कुल मीडियम टू लो के दरमियान में रखनी है। अच्छी तरह से टमाटरों को सॉफ्ट कर लेना है। तो यहाँ पे ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। देखें, छिलका बिल्कुल जो है वो अलहदा हो गया है और गूदा अलहदा हो गया है। तो बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। तो यही स्टेज हमें चाहिए। इस स्टेज तक जो है वो हमने अच्छी तरह से इनको फ्राई कर लेना है, भून लेना है। अब हम इसमें अपने स्पाइसेस जो हैं वो ऐड कर देंगे। साल्ट टू टेस्ट ऐड करेंगे। रेड चिली भी अकॉर्डिंग टू टेस्ट ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर वन टीस्पून जाएगा। ब्लैक सीड्स जाएँगे कलौंजी के, सौंफ जाएगी इसमें, सफ़ेद ज़ीरा जाएगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे खुश्क कुटा हुआ धनिया और इन मसालों के साथ हम इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, सारे मसाले एक जैसे हो जाएं, बिल्कुल इक्वली मिक्स हो जाएं सारे। तो यहाँ पे ये बिल्कुल ही मिक्स हो चुके हैं और सारे मसाले जो हैं वो अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो देखें कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। इस स्टेज तक जो है वो हमने मसालों के साथ जो है वो पकाना है। अब हम इसमें अपनी जो फ्राई की हुई सब्ज़ी है वो ऐड कर देंगे, भिंडी वो इसमें ऐड करेंगे अब हम। और हल्के हाथों के साथ हम चम्मच की मदद से इसको मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल हल्के हाथों के साथ हम मिक्स करेंगे क्योंकि हमने भिंडी फ्राई की हुई है, तो इसलिए हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। यहाँ पे एक दो छींटा हम दे देंगे पानी का हाथ की मदद से, वैसे हम पानी ऐड नहीं करेंगे इसमें, हल्का सा छींटा देंगे और आंच हमारी बिल्कुल लो पे होगी। और छींटा दे के हम इसको ढक के दम पे पकाएंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching. फ़ी अमान अल्लाह।